नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से MS office 2013 या 2019 या 2021 का पैकेज आप कैसे download कर सकते हैं और बहुत इजी मेथड में बताएंगे download करना। साथ में आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप जो प्रोडक्ट की होता है आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, क्या आपको मेथड होगा, कैसे करना है। आज आपका सारा डाउट क्लियर कर देंगे और आप इसको फ्री में यूज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, फ्री में यूज करने के लिए आपके पास कुछ सिस्टम होना ज़रूरी है और आज के इस वीडियो में सिस्टम वो बताएंगे कि क्या आपको करना है और क्या नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि कुछ लोग वीडियो देखते हैं और पूरा कंप्लीट वीडियो नहीं देखते हैं और उनको मिसमैच हो जाता है, उनको प्रॉपर तरीके से समझ में नहीं आता है और फिर उसके बाद कमेंट करते हैं कि नहीं हो रहा है या कुछ जो भी कमेंट उनको अच्छा लगता है या ख़राब अपना कमेंट करते हैं। अब दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको उन्हीं सारे डाउट को क्लियर करने वाले हैं कि आप कैसे इसको यूज कर सकते हैं, कैसे download कर सकते हैं, कहाँ से आपको download करना है, कहाँ से आपको इंस्टॉल करना है, कैसे आपको प्रोडक्ट की मिलेगा और भी बहुत सारे जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, सबसे पहले आप देख सकते हैं कि जो हमारे पास microsoft office का पैकेज होता है, इसका जो हमारे पास ओल्ड वर्जन था 2007, उसमें कुछ चीज़ें ऐसे थे जो प्रॉपर तरीके से काम करते थे और कुछ नहीं। लेकिन जब से लेटेस्ट आया है, जैसे 13 हो गया, उसके बाद 19, 21, ये सारे हैं जो कि बहुत ज़्यादा एडवांस काम करते हैं, इस वजह से ये बहुत ज़्यादा लोग यूज कर रहे हैं। तो अब दोस्तों, इसका कैसे हम यूज कर सकते हैं, कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, इसके बारे में चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, आपके सिस्टम में नेट कनेक्ट होना चाहिए और आप में गूगल क्रोम होना चाहिए या कोई भी आप ब्राउजर यूज कर सकते हैं। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद आपको ऊपर वाले बॉक्स में यहाँ पे टाइप करना है ms office, इस तरीके से जैसे हम यहाँ पे टाइप कर रहे हैं सेम ऐसे ही आपको भी टाइप करना है 2013 और उसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है free download, ऐसे क्लिक करना है इस वाले website पे। उसके बाद यहाँ पे कुछ टाइम आपको थोड़ा सा वेट करना होगा दोस्तों। अब यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट देना चाहते हैं दोस्तों, अगर आप ms office का अगर ओरिजिनल पैकेज यूज करना चाहते हैं तो इससे आपका फायदा क्या होगा ये आपको बताते हैं। अगर आप दोस्तों जो इसका ओरिजिनल है, अगर आप इसको परचेस करते हैं यानी खरीदते हैं तो आने वाले जो भी अपडेट होंगे आपको बिल्कुल फ्री में मिलेंगे। अगर दोस्तों अगर आप इसको परचेस नहीं करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा आगे प्रॉब्लम हो सकती है, हो सकता है कि एरर आ जाए इंस्टॉल करते वक्त। तो इसलिए दोस्तों हम सजेशन करते हैं कि आप हमेशा परचेस कर कर यूज करिए, क्योंकि एक बार अगर आप परचेस करेंगे तो आपके लिए हमेशा बेटर रहेगा। लेकिन दोस्तों अगर हमारे पास अमाउंट नहीं है तब उस सिचुएशन में क्या करते हैं, तो उस सिचुएशन में दोस्तों आपको ये वाली इस तरीके से आपको डालना है ms office 2013 free download. अब उसके बाद यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम ये इसके ऑफिशियल website है, इस पे आना है और इस पे क्लिक कर देना है। दोस्तों इस पे आप जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद जो आपको इंटरफेस दिखाते हैं उस इंटरफेस को आपको बहुत ध्यान से समझना है, तभी आप उसका यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों अगर आपका सर्विस पैक नहीं काम कर रहा है तो ये सर्विस पैक की आईडी यहाँ से आप यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों download करने का देखिए कितना इजी मेथड है। यहाँ पे बस आप download पे क्लिक करिए, आपका हो जाएगा download. अब दोस्तों download करने के बाद आप इसको बिल्कुल इजी तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये ऑफिशियल website पे दिया हुआ है, यानी ऑफिशियल website में आपको परफेक्ट मिलता है और कहीं पे आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान देना है। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कोई और सा वर्जन, तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया है ट्राई नाउ, लेकिन ये ट्राई नाउ यहाँ पे दिया है, लेकिन आपको माइक्रोसॉफ्ट कंपनी पे यहाँ पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे जाने के बाद देखिए बहुत सारे इंटरफेस दे रहा है। अब यहाँ पे देखिए आपको दे रहा है, इस पे आपको कर देना है क्लिक। यहाँ पे देखिए दिया है फॉर वन पर्सन, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों इस पे क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे दिया है ये बाई करने का, देखिए बहुत कम अमाउंट है, लेकिन दोस्तों आप अगर इसको बाई कर लेंगे तो आपके लिए बेटर होगा। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे इजी स्टेप बताते हैं कि अगर आप इसका इसका ट्रायल वर्जन करना चाहते हैं तो ट्रायल वर्जन भी मिल जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक करिए और यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ट्रायल वर्जन भी दिया जाता है कि आप एक महीने दो महीने आप इजी तरीके से इस ट्रायल को चेक कर लीजिए। अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप इसको क्या कर सकते हैं, आप इसको परचेस कर सकते हैं या यूज कर सकते हैं अगर आपको बेटर लगेगा तब। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा से और बैक जाते हैं और यहाँ पे बैक आने के बाद आपको दिखाते हैं करना क्या है। अब दोस्तों यहाँ पे हमने आ गए हैं बैक, और बैक आने के बाद ये देखिए ये तो आपका आ, ये मेन जो पैक है ये यहाँ पे download office 2013। अब यहाँ पे क्लिक कर कर आप इसको install एंड download कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सबसे बेस्ट तरीका होता है। देखिए यहाँ पे दे भी दिया है, आप यहाँ से इसको यूज कर सकते हैं, download कर सकते हैं। नेट थोड़ा सी हमारा स्लो, इसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है दोस्तों, तो आपको घबराना नहीं है। यहाँ पे दोस्तों आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ से आपको इजी तरीके से होम वाले क्लिक कर कर आप ये सारे जो भी इसके वर्जन है आप उसको यूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है बाय नाउ, लेकिन इसमें आपको बाय नाउ नहीं करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे ट्रायल वर्जन मिल जाएगा, आप इजी तरीके से ट्रायल वर्जन का यूज कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस होता है दोस्तों। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमें Telegram पर ज़रूर मैसेज करिएगा और आपकी जो थिंकिंग है हम समझ रहे हैं तो आप उसको Telegram पे आप मेंशन कर कर आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा से प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों। धन्यवाद।